राहुल गांधी जी का पासपोर्ट जब्त होना चाहिए, क्योंकि जिस हिसाब से उन्होंने यूएस में जा कर के सिखों के खिलाफ बात किया है, हमारा भारत इतना खूबसूरत है कि हर कोई अपने धर्म का पालन करता है। जब राहुल गांधी एक आतंकी एजेंडे को लेकर के चल रहे हैं, आज राहुल बाबा भारत देश के विरोधी लोगों से मिल करके आते हैं और देश की बुराइयां करके आते हैं। सर्वोच्च न्यायपालिका को सुओमोटो एक्शन लेकर के राहुल गांधी जी का और सोनिया एंटोनियो जी का हर हाल में पासपोर्ट जब्त कर लेना चाहिए। पाकिस्तान, पन्नू और Congress चोर चोर मुसेरा भाई है। पन्नू के खिलाफ कभी भी राहुल गांधी नहीं बोल सकता है कि राहुल गांधी ने सिखों के जज्बात को आघात पहुंचाया था, क्योंकि मैं शाहरुख खान को अपना हीरो नहीं मानती हूँ, मैं अपने देश की सेना को अपना हीरो मानती हूँ। तो मेरे लिए तो, मेरे मन में तो मान सम्मान ऐसा है। तो राहुल गांधी ने ये जहर क्यों उगला वहां पर? पत्रकारों को बेइज्जत करना, डिफेम करना, डेरोगेटरी रिमार्क देना, पत्रकारों के आवाज को बंद करवाना, ये Congress की बहुत पुरानी रणनीति और राजनीति है।
नाजिया मैम, राहुल गांधी की विदेश यात्रा पर दिए गए बयान को लेकर अभी तक विवाद थम नहीं रहा है और जिस तरीके से राहुल गांधी ने दलितों को लेकर, सिखों को लेकर या भारत को लेकर बयान दिए, अब उसको लेकर विवाद इतना ज़्यादा बढ़ गया है कि BJP के सांसद सीपी जोशी और इसी के साथ तमाम जो जनता है वो ये अपील कर रही है कि राहुल गांधी का पासपोर्ट जो है वो जब्त होना चाहिए। आप भी पेशे से एक वकील हैं, आप इस पूरे मामले को कैसे?
नहीं, मुझे लगता है इससे पहले भी मैंने अभय मुद्रा पर कलकत्ता हाई कोर्ट में एक रिट पिटिशन डाला था कि इस्लाम में अभय मुद्रा कहाँ पर है। इस तरीके से वो इस्लाम को नाउजुबिल्ला बदनाम करने की कोशिश कर रहे हैं, क्योंकि अभय मुद्रा is a Sanskrit word और हमारे अल कुरान में अरबी वर्ड है, संस्कृत वर्ड वर्ड आएगा कहाँ से? तो कोई जवाब वो दे नहीं पाए। तेलंगाना में मेरे अगेंस्ट में उन्होंने इस्लामिक प्रदर्शन स्टार्ट करवा करवा दिया और बंगाल में अलीपुर कोर्ट में मेरी मॉब लिंचिंग का इंतज़ाम करवा दिया राहुल गांधी जी ने ममता से मिल करके। अब बात आती है कि मैं भी मानती हूँ कि राहुल गांधी जी का पासपोर्ट ज़ब्त होना चाहिए, क्योंकि जिस हिसाब से उन्होंने यूएस में जा कर के सिखों के ख़िलाफ़ बात किया है, हमारा भारत इतना खूबसूरत है कि हर कोई अपने धर्म का पालन करता है। जब और यहाँ तक इतनी खूबसूरती है कि हमारे अल कुरान में बहत्तर फ़िरका नहीं है, लेकिन यहाँ पर बहत्तर फ़िरका पल रहा है और फिर भी उनको टोका नहीं जाता है कि तुम तो अपना इस्लाम भी नहीं मानते हो। हमारे अल कुरान में मज़ार परस्ती नहीं है, पर यहाँ पर रोज़ मज़ारें बनती हैं और बेहिसाब मज़ारें हैं, लेकिन फिर भी कोई पॉइंट आउट नहीं करता है कि आपके तो अल कुरान में नहीं है, फिर भी आप मज़ार परस्ती क्यों कर रहे हैं? भाई जिसकी जो आस्था है वो मानो और इससे हमें कोई मतलब नहीं है। लेकिन जिस हिसाब से राहुल गांधी एक आतंकी एजेंडे को लेकर के चल रहे हैं, उनको उनके पासपोर्ट को और उनकी अम्मा जी के पासपोर्ट, सोनिया एंटोनियो के पासपोर्ट को जब्त करना चाहिए। ये सवाल मैं इसलिए कह रही हूँ, ये इसलिए उठा रही हूँ क्योंकि 2001 से लेकर के 2010 तक में सोनिया एंटोनियो ने कम से कम 50 विदेशी यात्रा किया था और विदेशी यात्रा पर जब भी टिप्पणियां की जाती थी और उनसे सवाल पूछा जाता था तो वो यही कहती थी कि वो बीमारी के इलाज के लिए जा रही हैं। पहला कि वो बीमारी आज तक समझ में नहीं आई और आज तक पता नहीं चला, और दूसरा कि वो जा कर के विदेश में किससे किससे मिलती थी, क्या क्या मिलती थी, बाद में यही पता चलता था कि भारत देश के विरोधी लोगों से मिलती थी। जिस तरीके से आज राहुल बाबा भारत देश के विरोधी लोगों से मिल करके आते हैं और देश की बुराइयां करके आते हैं, देश की प्रशंसा जिसको करनी चाहिए नेता प्रतिपक्ष होने के नाते, वो देश की बुराई करके आते हैं और कई समुदाय को वो आघात पहुंचा करके आते हैं। मुझे लगता है कि इमीडिएट सर्वोच्च न्यायपालिका को सुओमोटो एक्शन लेकर के राहुल गांधी जी का और सोनिया एंटोनियो जी का हर हाल में पासपोर्ट जब्त कर लेना चाहिए।
मैम, एक तरफ सीपी जोशी की तरफ से लोकसभा सांसद के लिए ये पत्र या लोकसभा जो अध्यक्ष हैं उनके लिए ये पत्र लिखा गया है, वहीं दूसरी तरफ Congress का ये कहना है कि अध्यक्ष कौन होते हैं राहुल गांधी की सदस्यता को रद्द करने वाले या फिर उनसे ये कहने वाले कि वो अपने पद से इस्तीफा दे दें। तो अगर हम कानून के हिसाब से देखें तो अध्यक्ष के पास कौन सी ऐसी पावर है जिसके तहत वो राहुल गांधी के ऊपर एक्शन ले सकते हैं जो पत्र लिखा गया है?
देखिए, एक तो पार्लियामेंट में पीपल एक्ट होता है, जिस पीपल एक्ट के हिसाब से पार्लियामेंट में जितने भी पार्लियामेंट्रियन हैं वो अपनी बातों को स्पीकर के सामने रख सकते हैं। दूसरा, कोई अगर मेंबर ऑफ पार्लियामेंट होता है, कोई अगर वकील होता है, कोई डॉक्टर होता है, कोई इंजीनियर होता है, पर उसके साथ साथ वो एक नागरिक भी होता है, वो एक संवैधानिक वोटर भी इस देश का होता है। और संवैधानिक वोटर होने के नाते, संवैधानिक सिटीज़न होने के नाते अगर किसी देश के नागरिक को ये एहसास हो रहा है कि फलाना आदमी देश के लिए खतरा है और बाहर जा कर के वो देश के उन लोगों से मिलता है जो हमेशा दिखते हैं दे, भारत देश का विनाश करने में, जो हमेशा दिखते हैं भारत देश का विरोध करने में, तो ऐसे लोगों ऐसे लोगों से मिलने वाले व्यक्ति को या तो जेल की सलाखों में डाला जाए और नहीं तो कम से कम उनका पासपोर्ट जब्त किया जाए। तो ये तो बहुत अच्छी जिम्मेदारी उन्होंने निभाई है जोशी जी ने।
तो इसी के साथ बार बार सवाल यही तो उठता है कि राहुल गांधी के राहुल गांधी के बयानों को बड़ा चढ़ाकर जो है वो पेश किया जाता है। राहुल गांधी ने विदेश में कुछ गलत बात नहीं की है। जहां तक कि कांग्रेसी जो नेता हैं वो खालिस्तानी पन्नू के बयान से भी नकार रहे हैं, उस पर भी टिप्पणी नहीं कर रहे हैं कि किस तरीके से एक ऐसा व्यक्ति जो हमारे प्रधानमंत्री Narendra Modi को हमेशा गाली या भारत को बांटने की बात करता है, आज वो राहुल गांधी का समर्थन कर रहा है।
पाकिस्तान, पन्नू और Congress चोर चोर मुसेरा भाई है, चोर चोर हमेशा मुसेरा भाई रहता है।
पन्नू के खिलाफ कभी भी राहुल गांधी नहीं बोल सकता है, पीएफआई के खिलाफ कभी भी राहुल गांधी नहीं बोल सकता है। आप लोकसभा इलेक्शन देखिए, 2019 का लोकसभा इलेक्शन देखिए, 2024 का लोकसभा इलेक्शन देखिए, भारत के प्रधानमंत्री आदरणीय Modi जी के लिए भारत के नागरिक प्रचार कर रहे थे, पार्टी कार्यकर्ता प्रचार कर रहा था, पर Congress के लिए पाकिस्तान प्रचार कर रहा था और पन्नू प्रचार कर रहा था। मैंने पाकिस्तानी चैनल पर खुद डॉक्टर इरशाद को कहा है कि मुझे चलिए पता चल गया और आंखों देखी बात पता चल गई कि पाकिस्तान से भी राहुल गांधी का प्रचार हो रहा है। तो ये तो मेरा प्रैक्टिकल है और मैंने खुद देखा है कि पाकिस्तान से राहुल गांधी का प्रचार होता है। मुझे ऐसा लगता है कि राहुल गांधी ने जो बोला है उसी पर जोशी जी ने रिप्लाई दिया है। और क्या भारत के पत्रकार क्या इस बात से डिनाई कर सकते हैं कि राहुल गांधी ने सिखों के जज्बात को आघात पहुंचाया था? क्या आप तो हर जगह जाती हैं, आप लोग तो ग्राउंड पर रहती हैं, क्या सिख कड़ा नहीं पहन पाते हैं? क्या सिख दस्तार नहीं पहन पाते हैं? क्या यहाँ पर गुरु नानक जयंती हम सब मिलकर नहीं मनाते हैं? क्या सिखों को मान अदर रुतबा हम नहीं देते हैं? मैं तो यहाँ तक मेरे पास फोटोग्राफ्स हैं और वीडियोस हैं कि मैं जब बॉर्डर पर गई थी कश्मीर में, तो मैंने मिलिट्री जो सिख थे मैंने उनके जूते के लेस भी बांधे हैं, क्योंकि मैं शाहरुख खान को अपना हीरो नहीं मानती हूँ, मैं अपने देश की सेना को अपना हीरो मानती हूँ। तो मेरे लिए तो मेरे मन में तो मान सम्मान ऐसा है। तो राहुल गांधी ने ये जहर क्यों उगला वहाँ पर, क्यों उगला? और जब उगला है तो किसी ना किसी टेररिज्म एजेंडे के तहत ही उगला होगा।
मैम, सवाल ये भी है ना कि एक तरफ तो राहुल गांधी विदेश में जाकर सिखों को लेकर दलितों की बात करते हैं, वहीं दूसरी तरफ Congress के जो ओवरसीज अध्यक्ष हैं सैम पित्रोदा, जब उनसे ही एक पत्रकार सवाल पूछता है बांग्लादेश में हिंदुओं की को लेकर, तो उसी पत्रकार की पिटाई कर दी जाती है, जिस पर ना ही तो कोई कांग्रेसी बयान देता है और ना ही तो राहुल गांधी का विदेशी धरती से बयान आता है कि हाँ हमारी टीम ने गलत किया है एक इंडियन पत्रकार को विदेश की धरती पर।
ये ये Congress का बहुत पुराना चरित्र है। पत्रकारों को या तो वो अपने पॉकेट में रखना पसंद करते हैं, या फिर पत्रकारों से उसकी जाति पूछना पसंद करते हैं, या फिर पत्रकारों से उसका मज़हब पूछना पसंद करते हैं, या तो फिर पत्रकारों को इमरजेंसी लगा करके उनकी ज़ुबान को और उनके कलम को बंद करवाना पसंद करते हैं। पत्रकारों को बेइज्जत करना, डिफेम करना, डेरोगेटरी रिमार्क देना, पत्रकारों के आवाज़ को बंद करवाना, ये Congress की बहुत पुरानी रणनीति और राजनीति है। अब आपने सैम पित्रोदा का नाम लिया है, मैं सैम पित्रोदा को एक जिहादी और आतंकी मानती हूँ जो चाइना का एक एजेंट है, जो भारत देश का बुरा करना चाहता है। और सोनिया एंटोनियो को कई बार चाइना के उन लोगों से वाइन खड़काते हुए देखा गया है, जिनसे कभी भी उनको वाइन तो क्या, खड़काना तो क्या, उनको बात भी नहीं करनी चाहिए, क्योंकि जिस ग्रोह से वो मुलाकात की है वाइन पीते हुए, वो ग्रोह हमेशा से इस देश का बुरा चाहा है।
हाँ मैम, एक सवाल मेरा आपसे पश्चिम बंगाल को लेकर भी है, क्योंकि आप वहीं से आई हैं। जिस तरीके से पीड़ित यानी कि वो महिला डॉक्टर जो ट्रेनी थी जिसकी रेप के बाद हत्या कर दी जाती है, उस पूरे मामले पर ना ही तो mamata banerjee कुछ बोल रही हैं और राहुल गांधी विदेशी धरती से तमाम चीज़ों पर बात करते हैं, पर महिला सुरक्षा को लेकर किस तरीके से उनके ही राज्यों में कानून है या India अलायंस की पार्टियां किस तरीके से उनका एक्शन रहा है।
बहुत छोटे से मैं मैं आपको कहूँगी कि पश्चिम बंगाल में पश्चिम बंगाल में महिलाएं सुरक्षित नहीं हैं। पश्चिम बंगाल 70 टू 75 परसेंट इस्लामिक देश बन चुका है। पश्चिम बंगाल में किसके घर में जो भी संवैधानिक बात करेगा, जो भी सनातन धर्म के फेवर में बात करेगा, कब उसके घर में किस तरह से सुबह के छः बजे से लेकर के सुबह के दस बजे तक कितनी पुलिस आ जाएगी कोई ठीक नहीं है। तो पश्चिम बंगाल वैसा ही होता चला जा रहा है जैसा फिरहाद हकीम ने कहा था मिनी पाकिस्तान, ठीक वही मिनी पाकिस्तान होता चला जा रहा है।
बहुत बहुत धन्यवाद मैम।
Thank you.